नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक सिंह। आज का वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है। अगर आप pipe fitter या फैब्रिकेटर का काम सीख रहे हैं या सीखना चाहते हैं तो ये वीडियो को अंत तक देखें। आज हम सिंबल के बारे में जानेंगे कि कौन सा सिंबल किस नाम से जाना जाता है। आइसोमेट्रिक ड्राइंग देखने के लिए इन सिंबल को जानना ज़रूरी है। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से कर लीजिए। पहला है फील्ड वेल्ड, ये सपोर्ट है। दूसरा है बट ज्वाइंट, जहाँ इस तरह का सिंबल दिखे तो समझ जाइए ये बट ज्वाइंट है। तीसरा है साप वेल्ड, ये भी सपोर्ट है। चौथा है सॉकेट ज्वाइंट, ये सॉकेट ज्वाइंट का सिंबल है। पांचवा है थ्रेडेड ज्वाइंट, ये थ्रेडेड ज्वाइंट का सिंबल है। छठवां है लेट, ये वेल्डोलेट का सिंबल है। सातवां है साकोलेट, ये साकोलेट का सिंबल है। आठवां है थ्रेडोलेट, ये थ्रेडोलेट का सिंबल है। नौवां है स्ट्रेनर, ये स्ट्रेनर का सिंबल है। दसवां है कंसेंट्रिक रेड्यूसर, ये कंसेंट्रिक रेड्यूसर का सिंबल है, ये चारों तरफ से आगे की ओर झुका रहता है। दसवां है इंसेंट्रिक रेड्यूसर, ये इंसेंट्रिक रेड्यूसर का सिंबल है, ये तीन तरफ से आगे की ओर झुका रहता है, एक तरफ से फ्लाप रहता है। बारहवां है लाइन फ्लो, ये लाइन फ्लो डायरेक्शन बताता है मटेरियल किधर जा रहा है। तेरहवां है स्लोप, ये स्लोप का सिंबल है, मटेरियल को डायरेक्शन किधर ले जाना है, किस स्लोप में ये प्रदर्शित करता है। चौदहवां है फ्लांज बोल्ट गैसकिट, कौन सा फ्लांज लगेगा, कौन सा बोल्ट लगेगा, कौन सा गैसकिट लगेगा, ड्राइंग में देखकर सब पता लगा सकते हैं। पंद्रहवां है नाइनटीन एल्बो, नाइनटीन डिग्री का एल्बो है। सोलहवां है लिटरल टी, ये लिटरल टी का सिंबल है। सत्रहवां है पैंतालीस डिग्री एल्बो। अठारहवां है टी। उन्नीसवां है वर्टिकल रोलिंग। बीसवां है हॉरिजॉन्टल रोलिंग। इक्कीस नंबर है बॉक्स रोलिंग, इसे डबल रोलिंग भी कहते हैं। बाईस नंबर है सपोर्ट, ये भी पाइप का सपोर्ट है। तेईस नंबर देखिए नॉर्थ, ये ड्राइंग में नॉर्थ को प्रदर्शित करता है। चौबीस नंबर देखिए इंड कैप, पाइप के अंत में इसे लगाया जाता है। पच्चीस है इंसुलेशन, पाइप कहाँ पर इंसुलेशन लगाया ये ड्राइंग में प्रदर्शित करता है। छब्बीस नंबर पे स्लिप ऑन फ्लांज, ये स्लिप ऑन फ्लांज का सिंबल है। सत्ताईस नंबर पर है वेल्डोनेक फ्लांज, ये वेल्डोनेक फ्लांज का सिंबल है। अट्ठाईस नंबर पर है आइटम नंबर, इसमें आइटम नंबर लिखा होता है जिससे ड्राइंग में देखकर आप पता लगा सकते हैं कौन सा मटेरियल लगेगा।